नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है पर्यावरण ईवीएस के NCERT पैटर्न पर क्लास नंबर 15 की बात करेंगे। आपका अपना यूट्यूब चैनल शिक्षक भर्ती का channel teachers family Jaiswal coaching centre पर स्वागत अभिनंदन है। दोस्तों चलिए क्लास को कंटिन्यू करते हैं। आज की क्लास, कल की क्लास में हमने महत्वपूर्ण चैप्टर की बात किए थे और आज की क्लास पर भी हम महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे। प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसमें सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। ये काफ़ी बार प्रश्न पूछा गया प्रश्न है। शीतोष्ण पर्णपाती वन बायोम, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन बायोम, शीतोष्ण घास प्रदेश या सवाना बायोम। देखिए जैव विविधता की बात करते हैं, बायोडाइवर्सिटी की बात कर रहे हैं, तो सभी को पता है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन बायोम। ये घने वन भूमध्य रेखा एवं उष्णकटिबंधीय के पास पाए जाते हैं। ये क्षेत्र गर्म होते हैं एवं पूरे वर्ष यहाँ अत्यधिक वर्षा होती है और काफ़ी घने वृक्षों की मोटी विरण के कारण दिन के समय भी सूर्य का प्रकाश नहीं जाता है। आमतौर पर यहाँ पर दृढ़काष्ठ वृक्ष जैसे रोजवुड, आबनूस, महोगनी आदि पाए जाते हैं। और सभी को पता है कि ब्राज़ील के उष्णकटिबंधीय सदाबहार इतने विशाल हैं कि एक पृथ्वी के फेफड़े की तरह यह प्रतीत होते हैं। प्रश्न पूछा जा सकता है कि एक पृथ्वी के फेफड़े की तरह प्रतीत होते हैं कौन से वन? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ के? ब्राज़ील के। अगला प्रश्न है ट्वेल्थ नंबर प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर है। टेंथ क्वेश्चन हम कल की क्लास पर कंप्लीट कर चुके हैं विद डिटेल के साथ। अगला प्रश्न है चिपको आंदोलन के प्रणेता, बहुत बार पूछा गया है, बहुत ही आसान सा प्रश्न है, सभी को पता होगा, सुंदरलाल बहुगुणा की बात करेंगे। यह आंदोलन वृक्षों को काटने के विरोध में वर्ष तिहत्तर चौहत्तर में उत्तराखंड राज्य से प्रारंभ किया गया था। इस आंदोलन में जिस पेड़ को काटा जाता है उस लोग पर पेड़ से क्या है चिपक जाते थे और ये आंदोलन जो है चिपक कर खड़े हो जाते थे, इसलिए इसका नाम चिपको आंदोलन पड़ा था। यानी कि इस तरह के पेड़ों की रक्षा का आंदोलन शुरू किया गया था। आइए प्रमुख आंदोलन चिपको आंदोलन, पर्यावरण सुधार, पर्यावरण सुधार आंदोलन या संरक्षण, शांत घाटी, मैत्री आंदोलन, जंगल बचाओ आंदोलन, नर्मदा आंदोलन, इनसे प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। तो हम देखिए ज़्यादातर डिटेल से लेकर आ जाते हैं क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे तो कोई भी प्रश्न पूछा जाएगा आपसे ऑलरेडी बन जाएगा। तो पहले बात कर लेते हैं चिपको आंदोलन की, कि एक प्रमुख सामाजिक पर्यावरणीय आंदोलन है। चिपको आंदोलन 26 मार्च 1974 को उत्तराखंड के चमोली जिले के गोपेश्वर में वनों की कटाई को रोकने हेतु महिलाओं द्वारा शुरू किया गया था। ये भी प्रश्न आ सकता है।
इस आंदोलन के प्रणेता श्री सुंदरलाल बहुगुणा, श्री चंडी प्रसाद भट्ट और इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य व्यवसाय के लिए हो रही वनों की कटाई को रोकना था। वनों की कटाई को रोकने के लिए अनेक लोग वृक्षों से चिपक कर खड़े हो गए थे। श्री बहुगुणा को टिहरी बांध आंदोलन के जनक के रूप में जाना जाता है। काफ़ी बार प्रश्न पूछा गया है, टिहरी बांध आंदोलन उत्तराखंड पर जो है आपके, तो टिहरी बांध आंदोलन के जनक किसको जाता है? सुंदरलाल बहुगुणा को जाना जाता है। दूसरा आता है पर्यावरण सुधार आंदोलन। चिपको आंदोलन जो है आपका, सॉरी, पर्यावरण सुधार आंदोलन जो है यह हिमालय गढ़वाल के क्षेत्र का है और चंडी प्रसाद भट्ट, सुंदरलाल बहुगुणा, गौरव देवी वृक्षों की कटाई पर रोकने हेतु आंदोलन या चिपको आंदोलन चलाया गया था उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में। पर्यावरण सुधार आंदोलन इसी के नाम से जाना जाता है। यानी पर्यावरण सुधार और आंदोलन से संबंधित यहाँ पे हम चैप्टर करेंगे। ठीक है, अभी हमने बात किया था चिपको आंदोलन में। तो देखिए पर्यावरण सुधार आंदोलन, चिपको आंदोलन की जो प्रमुख बातें हम ऑलरेडी कर चुके हैं। दूसरी बात करेंगे शांति घाटी। शांति घाटी आंदोलन कब किया गया? 1973 में। कहाँ पर? केरल के पलक्कड़ में किया गया था। सुगाथा कुमारी इसके प्रमुख हैं। और साइलेंट वैली आंदोलन या शांत घाटी एक ही नाम है, कंफ्यूज नहीं हो जाइएगा कि शांत घाटी कहीं पर आ जाए, साइलेंट वैली आ जाए तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएं, दोनों एक ही हैं। अंग्रेजी में साइलेंट वैली, हिंदी में शांत घाटी। साइलेंट वैली की सुरक्षा के उद्देश्य के लिए यह आंदोलन शुरू किया गया था। एक सामाजिक आंदोलन था। यह आंदोलन केरल के पलक्कड़ जिले के सदाबहार उष्णकटिबंधीय वनों को बचाने के लिए शुरू किया गया था। शांत घाटी जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध है। तो काफ़ी बार प्रश्न पूछा जाता है जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध है, आपके आंदोलन दे दिए जाएंगे तो शांत घाटी हो जाएगा। तीसरा आता मैत्री आंदोलन, यह कब किया गया? उन्नीस सौ चौरानवे पर। उत्तराखंड चमोली पर यह मैत्री आंदोलन किया गया था। इसके प्रमुख कल्याण सिंह रावत हैं। उन्नीस सौ चौरानवे में कल्याण सिंह रावत ने शादी विवाह में जूता चोरी की परंपरा को खत्म करते हुए दूल्हे द्वारा लड़की के मायके या मैत्री एक पेड़ लगाने के लिए रस्म शुरू किया, जो धीरे धीरे एक आंदोलन को तब्दील हो गया था। अगला है आपका जंगल बचाओ आंदोलन, जो कि 1980 में किया गया, बिहार सिंहभूमि पर किया गया था यह आंदोलन। और यह मूलतः एक आदिवासी जंगल संरक्षण वन क्षेत्र को बढ़ाना था इस आंदोलन का प्रमुख। अगला है नर्मदा बचाओ आंदोलन, जो कि प्रमुख रूप से पूछा जाता है। मध्य भारत, मध्य प्रदेश का यह प्रमुख स्थल है। और नर्मदा बचाओ आंदोलन कब किया गया? 1985 में प्रारंभ किया गया। इसके प्रमुख मेधा पाटकर, बाबा बाबा आमटे, अरुणोदय राय, आनंद पटवर्धन। इस आंदोलन में बांधों को विकास पर प्रश्न चिन्ह लगाया, उनका विरोध किया और नर्मदा सागर परियोजना, आनंद पटवर्धन मध्य प्रदेश व सरदार सरोवर गुजरात परियोजना का विरोध किया गया था।
अगला है जो बहुत बार पूछा जाता है, तरुण भारत संघ। यह आंदोलन 1885 में शुरुआत किया गया। कहाँ से? राजस्थान से। इसके प्रमुख राजेंद्र सिंह जी हैं। राज, राजस्थान में जल समस्या व उपलब्धता पर यह आंदोलन केंद्रित है। इसने जल के परंपरागत स्रोतों का पुनरुद्धार, जल संचय के महत्व को जन जन तक पहुंचाया। अगला है पश्चिमी घाट बचाओ आंदोलन। पश्चिमी घाट गोवा, इसके प्रमुख कैलाश मल्होत्रा जी हैं। यह 80 के दशक का सशक्त आंदोलन था पश्चिमी घाट बचाओ आंदोलन, जो जैव विविधता संरक्षण, बड़े बांधों का विरोध, विकास के वैकल्पिक रणनीति के आधार पर यहाँ पर पक्षधर रहे हैं आपके कैलाश मल्होत्रा जी। अब बात करते हैं प्रश्नों की। अगला प्रश्न है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई? तो सभी को पता है 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी भारत में। बाघों के घटती संख्या को रोकते, रोकने तथा बाघों के संरक्षण के लिए भारत सरकार द्वारा 1 अप्रैल 1973 को प्रोजेक्ट टाइगर के रूप में शुरुआत की गई थी। और ये प्रोजेक्ट जो है शुरुआत जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो कि उत्तराखंड में है, यहाँ से की गई थी। काफ़ी बार प्रश्न पूछा जाता है कि ए, आपका जो है ए, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत जो है भारत में कहाँ से किया गया, तो इसकी शुरुआत जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से किया गया 1 अप्रैल 1973 पर, और Jim Corbett national park Uttarakhand से किया गया। 29 जुलाई 2018 की बाघ गणना के अनुसार देश में बाघों की कुल संख्या उनतीस सौ सड़सठ हो गई थी। किसके अकॉर्डिंग? उनतीस जुलाई 2018 में बाघों की गणना के अकॉर्डिंग, जो अब आपके 2021 पर बढ़ चुकी है। साथियों, जीव जंतु संबंधित प्रोजेक्ट जो परियोजनाएं हैं, जो प्रश्न पूछे जाते हैं, इनको भी कर लेते हैं। यहाँ से एक दो प्रश्न पूछे जाते हैं, संभावनाएं हैं, और ये परफेक्ट नहीं है कि कौन से प्रश्न पूछा जाएगा, इसे सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। प्रोजेक्ट टाइगर बाघ कब किया गया परियोजना? 1973 पर। प्रोजेक्ट एलिगेटर या घड़ियाल परियोजना 1975, प्रोजेक्ट गेंडा 1987, प्रोजेक्ट गजतगे या हाथी परियोजना उन्नीस सौ बानवे पर। प्रोजेक्ट रेड पांडा लाल पांडा कब किया गया? उन्नीस सौ छियानवे पर। हंगुल परियोजना उन्नीस सौ सत्तर में किया गया। कस्तूरी मृग परियोजना 1970 में किया गया। ये भी हंगुल और कस्तूरी मृग परियोजना दोनों 1970 में परियोजनाएं हैं। और समुद्री कछुआ परियोजना 1975 का है। ये थे आपके जीव जंतु संबंधित कुछ प्रोजेक्ट और परियोजनाएं। बात कर लेते हैं प्रश्नों की कि किसी जगह के फ्लोरा और फना क्या सूचित करते हैं। काफ़ी बार यह प्रश्न पूछा गया प्रश्न है, तो सभी को पता है कि किसी जगह के जो फ्लोरा और जो फना होते हैं ये किसकी सूचित करते हैं? पेड़ पौधे एवं जंतुओं का सूचित करते हैं।
क्योंकि फ्लोरा किसी भौगोलिक क्षेत्र में पाई जाने वाली विशेष वनस्पति की समूह होती है और फना किसी भौगोलिक में पाई जाने वाले जंतुओं का एक समूह होता है। अगला प्रश्न है, किसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला? तो सभी को पता है सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं, आप लोगों की स्क्रीन पर है। परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण बिंदु यहाँ पर देख लेते हैं जो काफ़ी बार प्रश्न पूछे जाते हैं कि भारत में पारिस्थितिकी तंत्र के जनक कौन है? प्रोफेसर रामदेव मिश्रा। हरित क्रांति के जन्मदाता डॉक्टर नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलाग हैं। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, जो कि हम कल के क्लास पर चर्चा भी कर चुके हैं इस प्रश्न पर। श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्गीज कुरियन हैं। चिपको आंदोलन के प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा हैं। भारत का जल पुरुष किसे कहा जाता है? डॉक्टर राजेंद्र सिंह को कहा जाता है। भारत का बर्डमैन किसे कहा जाता है? डॉक्टर सलीम अली को कहा जाता है। टाइगर मैन ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? कैलाश सांखला को कहा जाता है। डॉल्फिन मैन ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? रविंद्र सिन्हा को कहा जाता है। अप्पिको आंदोलन के प्रणेता कौन है? पांडुरंग हेगड़े। चिपको और अप्पिको ये दोनों ध्यान दीजिएगा। अप्पिको आंदोलन भी काफ़ी बार पूछा जाता है, तो इसके आंदो-, आंदोलन के जो प्रणेता है पांडुरंग हेगड़े हैं। और नर्मदा बचाओ आंदोलन के जो जनक है मेधा पाटकर और बाबा आमटे हैं। तो ये रहे महत्वपूर्ण प्रश्न। और भी आपके महत्वपूर्ण प्रश्न की बात करेंगे कि पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन का संबंध किस राज्य से है, काफ़ी बार पूछा जाता है, हम बात कर चुके हैं उत्तराखंड की चमोली की बात करेंगे। सुंदरलाल बहुगुणा, गौरा देवी, चंडी प्रसाद भट्ट के द्वारा की गई यह आंदोलन वृक्ष काटने के विरोध में चलाया गया था। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिक तंत्र एवं प्राकृतिक अधिवासों का संरक्षण तथा उनके प्राकृतिक वातावरणों में प्रजातियों का जीवनक्षम जनसंख्या का रखरखाव एवं प्रतिप्राप्त के लिए प्रयुक्त पद कौन सा है? क्रोड संरक्षण, स्वस्थानीय संरक्षण, अपस्थानीय या आपका परिधीय संरक्षण हो जाएगा। सभी कमेंट करेंगे। सभी जानते समझते हैं, प्रश्न पूछा गया प्रश्न है कि पारिस्थितिक तंत्र एवं प्राकृतिक अधिवासों का संरक्षण, उनके प्राकृतिक वातावरण में प्रजातियों का जीवनक्षम जनसंख्या का रखरखाव एवं प्रतिप्राप्त के लिए जो प्रयुक्त पद है वह कहलाता है स्वस्थानीय संरक्षण। अर्थात हम इसे हिंदी भाषा में या आसान भाषा में समझें कि पारिस्थितिक तंत्र एक एवं प्राकृतिक अधिवासों का संरक्षण, उसके प्राकृतिक वातावरण में प्रजातियों का जीवनक्षम जनसंख्या रखरखाव एवं प्रतिप्राप्तियों के लिए स्वस्थानीय संरक्षण है।
इनके अंतर्गत राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभयारण्य, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र आते हैं, जिनमें वनस्पतियों, जंतुओं को प्राकृतिक संरक्षण प्रदान किया जाता है। दो तीन महत्वपूर्ण प्रश्न और हैं, इनको भी कंप्लीट करते हैं और इस क्लास को कंप्लीट करते हैं। सामुद्रिक कछुओं को जीवंत जीवाश्म कहा जाता है क्योंकि 150 मिलियन वर्षों से भी अधिक समय से पृथ्वी पर यह उपस्थित है। भारतीय उपमहाद्वीप के जल भागों में पाए जाने वाले पांच प्रजातियों के समुद्री कच्छप में सबसे अधिक किस प्रजाति की संख्या है? सभी कमेंट करेंगे। देखिए ऑलिव ऑलिव रिडले, ये ध्यान दीजिएगा, काफ़ी बार पूछा गया प्रश्न है। भारतीय उपमहाद्वीप के जल भागों में पाए जाने वाले पांच प्रजातियों में से समुद्री कच्छप में से सबसे अधिक संख्या ऑलिव रिडले की है, ऑलिव रिडले प्रजाति की है। और सभी को पता है कछुए का जीवन काल लगभग 300 वर्ष के आसपास होता है और भारतीय उपमहाद्वीप में सबसे ज़्यादा ऑलिव रिडले प्रजाति में कछुओं की संख्या पाई जाती है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वन्य जीवों की सुरक्षा हेतु संस्था आईयूसीएन, यूनिसेफ, आईयूपीएसी या डब्ल्यू एच ओ है। देखिए डब्ल्यू एच आपको सभी लोग जानते हैं हेल्थ से संबंधित है, लेकिन जीवों की सुरक्षा हेतु संस्था की बात करेंगे तो हम बात करेंगे आईयूसीएन। इसका पूरा नाम क्या है? International Union for Conservation of Nature. यह एक संस्था है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वन्य जीवों की सुरक्षा हेतु। यह संस्था संकटग्रस्त पेड़ पौधे, जीव जंतुओं से संबंधित रेड डाटा बुक जारी करता है। अगला प्रश्न है, संरक्षण या विनाश पुस्तक के लेखक कौन है? तो सभी को पता है सरला वैन। संरक्षण या विनाश पुस्तक के लेखक कौन है? सरला वैन है। और यह पुस्तक पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है, इसलिए महत्वपूर्ण प्रश्न हो जाता है। पर्यावरण एवं वन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा पर्यावरण के क्षेत्र में दिए जाने वाला पुरस्कार है। पर्यावरण मित्र पुरस्कार है, पर्यावरण श्री है, तरु मित्र है या वृक्ष मित्र है। तो पर्यावरण एवं वन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा पर्यावरण के क्षेत्र में दिए जाने वाला पुरस्कार है, जिसे हम वृक्ष मित्र के नाम से जानते हैं। भारत सरकार द्वारा इंदिरा प्रियदर्शनी वृक्ष मित्र पुरस्कार प्रारंभ किया गया। यह पुरस्कार ऐसे व्यक्ति तथा संस्थाओं को दिया जाता है जो वनीकरण को बढ़ावा देते हैं। इस पुरस्कार के अंतर्गत व्यक्तियों और संस्थाओं को चार श्रेणियों में दो से लेकर पचास हजार तक का नगद पुरस्कार यहाँ पर दिया जाता है। दो लाख से लेके दो लाख पचास हजार का नगद पुरस्कार दिया जाता है चार श्रेणियों पर।
रेड डाटा बुक सम्मिलित है विलुप्त हो रहे जीव पर, सुबोध जीव, आपत्तिग्रस्त जीव या उपरोक्त सभी। देखिए रेड डाटा बुक में विलुप्त और सुबोध और आपत्ति इन तीनों पर सम्मिलित किया जाता है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। पहला ऑप्शन मत कीजिएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि सभी को पता है रेड डाटा बुक आईयूसीएन अंतर्राष्ट्रीय संस्था द्वारा जारी किया जाता है। इस बुक, ये जो बुक है विलुप्त हो रहे जीव, सुबोध, आपत्तिग्रस्त जीव को सम्मिलित किया जाता है। रेड डाटा बुक पौधे तथा जंतुओं के लिए अलग-अलग जारी किए जाते हैं। दुनिया का प्रथम रेड डाटा बुक 1 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को प्रकाशित हुई थी, दुनिया का। और अब तक कुल 5 रेड डाटा बुक प्रकाशित हो चुके हैं जो स्क्रीन पर है। प्रथम बुक कब किसके लिए? स्तनधारी के लिए। दूसरी बुक पक्षियों के लिए, तीसरी बुक मरुस्थलीय उभयचरों के लिए, चौथी बुक मछलियों के लिए और पांचवी बुक पौधे वनस्पतियों के लिए। और पहली बार 1 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को यह प्रकाशित हुआ था। अगला प्रश्न है, अभ्यारण्य का संबंध इनमें से किससे है? ऊर्जा संरक्षण, जल संरक्षण, वन्य जीव संरक्षण या डॉल्फिन संरक्षण। देखिए अभ्यारण्य का संबंध किससे है? वन्यजीव संरक्षण से संबंधित हो जाता है, क्योंकि जहाँ पर वन्यजीव जंतुओं को संरक्षण प्रदान किया जाता है उन्हें अभ्यारण्य व निश्चित स्थान होता है। सरकार अथवा किसी अन्य संस्था द्वारा संरक्षित वन, पशु विहार, पक्षी विहार को अभ्यारण्य कहते हैं। इनका उद्देश्य पशु पक्षी वन संपदा को संरक्षित करना, उसका विकास करना और शिक्षा तथा अनुसंधान के क्षेत्र में इसकी मदद करना। वर्तमान समय में वन्यजीव अभ्यारण्य की संख्या 544 है अकॉर्डिंग टू 2018। अभी हो गई हो तो आप लोग कमेंट मत कीजिएगा, या 2021 में कितनी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। जीव अभ्यारण्य, वन्य जीव अभ्यारण्य की संख्याएं कितनी हो चुकी हैं। सुश्री मेधा पाटकर का संबंध किससे है? वैज्ञानिक अनुसंधान, जल संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण, भूमि सुधार। नीचे कमेंट बॉक्स है, कमेंट करें, फीडबैक करें और तैयारी जारी रखें। सुश्री मेधा पाटकर का संबंध सभी को पता है पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है और इनका जन्म दिसंबर उन्नीस सौ चौवन में मुंबई में हुआ था। मेधा पाटकर ने नर्मदा बचाओ आंदोलन की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, पौधे और जंतु की संकटग्रस्त प्रजातियों को प्रदर्शित करने के लिए आईयूसीएन ने निम्न पुस्तक तैयार की है: श्वेत data book, red data book, नील डाटा बुक या इनमें से कोई नहीं। देखिए पौधे और जंतु की संकटग्रस्त प्रजातियों को प्रदर्शित करने के लिए आईयूसीएन ने जिस बुक को तैयार किया था या जिस बुक को पुस्तक को तैयार किया है वह है रेड डाटा बुक।
तो ये रहे दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न और आईयूसीएन का काफ़ी बार फुल फॉर्म पूछा जाता है, international union for conservation of nature. तो ये है दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न, आई होप आप लोग समझ गए होंगे और इसी तरह कंटिन्यू क्लास पर करते रहेंगे और पूरी तैयारी होगी आपके सारी जो क्लासेज हैं आपकी NCERT based classes हैं, संपूर्ण तैयारी होगी। ईवीएस में थर्टी में से थर्टी का सपना पूरा होगा और टोटल ऑल सब्जेक्ट की तैयारी होगी। आउट ऑफ 150 में से 125 प्लस का यहाँ पे लक्ष्य है जो सर्वमान है और आप लोग अवश्य प्राप्त करेंगे। तो क्लासेज कंटिन्यू चल रही हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मैं मिलता हूँ जल्दी नेक्स्ट क्लास पर। धन्यवाद सभी का।